हम लोग चैप्टर नंबर 4 एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स के ब्रेन टीजर के कुछ्चन को सॉल्व कर रहे थे हम लोगों ने लास्ट वीडियो में कुछ्चन नंबर 12 तक सॉल्व कर लिया था आज हम लोग कुछ्चन नंबर 13 से स्टार्ट करेंगे तो अगर आप लोगो आपको क्या करना है इन्हें सिंप्लीफाय करना है इन्हें तो यहां देखे क्या है 7 अपॉन 8 तुदी पावर मैनस 3 इंट। 9 अपॉन 5 तुदी पावर 0 इंट। 8 तुदी पावर मैनस 2 इंट। 1 अपॉन 7 तुदी पावर मैनस 1 तो देखे बहुत सारे नंबर है एक्सपोन 8 to the power minus 3 है तो हम power को जब positive में हमें करना होता है तो क्या करते हैं इसके base का reciprocal कर देते हैं 7 upon 8 को क्या करेंगे 8 upon 7 कर देंगे उल्टा कर देंगे ठीक है और इसका power क्या हो जाएगा positive में आ जाएगा next देखे 9 upon 5 to the power 0 तो इसकी value 1 हो जाएगी देखे यहां हम यह 7 upon 8 to the power minus 3 मैंने किस formula से किया यह आप लोग जानते होंगे since p upon q to the power minus m equal to q upon p to the power m ठीक है यह formula जानते होंगे इसी formula से मैंने इसे किया है और second में 9 upon 5 to the power 0 तो इसका भी अपलूग फार्मुला जानते होंगे x to the power 0 equal to 1 किसी भी number पे अगर power 0 हो तो उसकी value क्या होती है 1 होती है तो 1 हम यहां put कर लेंगे next is 8 to the power minus 2 तो इसे भी हम जानते है कि इसके power को positive कैसे करना है इस number को 1 के नीचे ले आएंगे तो इसका power क्या हो जाएगा positive में आ जाएगा फिर है आपके पास 1 upon 7 to the power minus 1 तो इसका भी हम क्या करेंगे reciprocal लिखेंगे 1 upon 7 का 7 power क्या हो जाएगा positive में आ जाएगा अब देखो 8 upon 7 to the power 3 है this means क्या हुआ 8 upon 7 3 times multiply हुआ है तो यहां हम 8 into 8 into 8 upon 7 into 7 into 7 ऐसे भी लिख सकते हैं ठीक है और यह 1 तो इसके साथ multiply होके सेम यह number आएगा into 1 upon 8 square means 8 into 8 into 7 अब देखो यहां कुछ numbers आपके cancel होगे यह 7 7 cancel होगा 8 से यह 8 cancel होगा यह 8 से यह 8 cancel होगा तो यहां answer क्या आएगा देखिए उपर आपके पास क्या रह गया है 8 8 into 1 8 और नीचे आपके पास रह गया है 7 into 7 7 7 49 ठीक है यह इसका answer हो गया next है देखिए यहां 4 upon 5 to the power 3 whole to the power 2 है and divide में 4 upon 5 whole to the power 2 है तो यहां देखिए पावर पे पावर है तो क्या होगा पावर पे पावर जबराता है तो multiply होते है 4 upon 5 और यह 3 into 2 6 हो जाएगा divided by 4 upon 5 to the power 2 यह आप जानते होंगे यहां पर मैंने क्या formula यूज किया है x to the power m whole to the power n equal to x to the power m into n इस formula को मैंने यहां apply किया है and multiply का sign है तो देंगे multiply का sign 1 upon 4 to the power minus 2 तो power को positive में लाने के लिए क्या करेंगे 1 upon 4 को उल्टा कर देंगे 4 हो जाएगा and power 2 into 4 to the power minus 1 यह number 1 के नीचे आ जाएगा अब देखो क्या होगा यहां देखिए दोनों के base सेम है 4 upon 5 4 upon 5 and divide का sign है तो क्या होता है power subtract हो जाते है जब भी base सेम होते है and divide का sign होता है तो इसके power क्या होंगे subtract हो जाएगे 6 minus 2 4 होगा 6 minus 2 आपका 4 आएगा and multiply by 4 to the power 2 into 1 upon 4 अब देखो 4 upon 5 to the power 4 means 4 4 times multiply होगा and 5 भी 4 times multiply होगा into 4 square means 4 into 4 into 1 upon 4 अब आप देखो यहां कुछ numbers cancel होंगे 4 4 cancel होगा और कोई भी number cancel नहीं होगा तो अब देखो यह 4 4 4 4 4 4 5 times 4 रहाया है तो जब इन्हें हम multiply करेंगे तो हमार आएगा 1025 sorry 1024 4 को अगर हम 5 times multiply करेंगे तो 1024 और नीचे 5 को 4 times multiply करेंगे तो 625 आएगा यह इसका answer होगा ठीक है नेक्स्ट है देखिए minus 4 upon 5 to the power 3 into 5 square into minus 1 upon 2 to the power 5 into 1 upon 2 to the power minus 3 तो यहां भी देखो क्या करेंगे इसे multiply करेंगे minus 4 upon 5 को 3 times हम multiply करेंगे देखो इस तरह से minus 4 upon 5 into minus 4 upon 5 into minus 4 upon 5 तो आपका multiply करके आएगा minus 64 upon 5 into 5 into 5 into 5 into 5 into 5 into 5 square आपका आजाएगा 25 into minus 1 upon 2 यह भी आपका multiply होके minus में ही number रहेगा 2 32 हो जाएगा ठीक है एंड 1 upon 2 all to the power minus 3 है तो इस पावर को क्या करेंगे हम प्लस में चेंज करेंगे तो 1 upon 2 क्या हो जागा 2 to the power 3 तो यहां देखो आप कुछ नंबर्स कैंसिल होंगे 25 से 125 5 times कैंसिल होगा और 32 से 64 2 times कैंसिल होगा ठीक है तो यहां देखो क्या होगा minus 2 minus 1 minus minus plus में हो जागा 2 into 1 2 and यहां देखो है 2 to the power 3 means 2 into 2 into 2 and नीचे आपका 5 रह गया है तो 2 into 2 into 2 into 2 into 2 इन सभी को अगर हम multiply करेंगे तो आपका 16 upon 5 यह इसका answer हो गया ठीक है next है देखिए 4 में 2 upon 3 whole to the power 2 power minus 6 तो यहां भी देखिए 2 power है दोनों power क्या हो जाएंगे multiply हो जाएंगे तो 2 upon 3 to the power 2 into minus 6 अब का होगा minus 12 into यहां क्या है 2 upon 3 to the power 2 into 3 upon 2 to the power minus 10 तो पावर को positive में लाने के लिए क्लिए क्लिए 3 upon 2 का reciprocal लिखेंगे 2 upon 3 to the power 10 positive में आ जाएगा अब यहां आप देखो सभी के base theme है 2 upon 3 2 upon 3 2 upon 3 2 upon 3 तो देखो अगर हम subtract करेंगे तो 2 upon 3 to the power 0 होगा और इसकी value क्या हो जाएगी 1 एक्स्ट कोस्चन है Express the numbers appearing in the following statements in the form k into 10 to the power n where 1 less than equal to k less than 10 and n is an integer तो आपको क्या कहा गया है कि नीचे देखिए कुछ statements आपको दिए गया है और उनमें कुछ numbers हैं उन्हें आपको k into 10 to the power n के form में लिखना है इस form में आपको लिखना है तो first statement में आपको दिखिए moon and earth का distance दिया गया है तो इसे आपको क्या करना है k into 10 to the power n के form में लिखना है तो इस number को हम क्या करेंगे सबसे पहले या लिखेंगे 384 400 000 meters इसे आपको k into 10 to the power n के form में करना है तो आप देखो यहां इस number में क्या करना पड़ेगा हमें decimal fix करना होगा तो इस number में decimal नहीं है तो आपको decimal right से लेकर जाना है किसी भी number में decimal नहीं रहता है इसका मतलब क्या उसके सबसे last में decimal है यहां तो आपको right से decimal लेकर जाना है left की और left में कहां लेकर जाना है 3 and 8 के बीच में तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस number को लिखेंगे three point decimal देंगे हम three and eight के बीच में और फिर four four zero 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 ठीक है into 10 to the power क्या डालेंगे तो देखिए कितने digit हम आगे decimal को लेकर गया है one two three four five six seven eight eight तो power अपका eight में रहेगा and power positive में होगा क्योंकि हम right से left की तरफ गया है यह इसका answer हो गया ठीक है next है देखो distance अपको दिया गया है the distance traveled by a ray of light in one year is इतना distance आपको दिया गया है आपको इसे क्या करना है k into 10 to the power n के फॉर्म में लिखना है तो इस नंबर को हम लिख लेंगे nine four six zero five double zero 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 अब यहां भी आपको right से देखो आपको right से decimal लेकर जाना है left की साइड में कहां लेकर जाना है nine four के बीच में तो यह सारे number हम यहां पे लिख लेंगे और decimal हम कहां fix करेंगे देखिए nine and four के बीच में इस जगह पावर क्या होगा देखिए कितने डिजिट आगे हम डेसिमल को लेकर गया है one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 तो पावर अपका 15 में होगा और प्लस में होगा क्योंकि हम right से left की तरफ गया है तो देखिए decimal के बाद बहुत सारे zero है यह सारे zero हम हटा देंगे जरूत नहीं इतने zero रखने की क्योंकि decimal के बाद zero की कोई value नहीं होती है तो nine point four six zero and five ठीक है five के बाद जितने zero है वो सारे zero हम हटा सकते है और 10 to the power 15 मीटर यह इसका आंसर हो गया ठीक है थार्ड में है the number of red blood cells per cubic mm of human blood is approximately 5.5 million तो five point five million आपको नंबर दिया गया है और इसे हमें क्या करना है k into ten to the power n की फॉर्म में लाना है तो यहां देखो यह बहुत एजी है यह आपको decimal में है ही five point five हम लिखेंगे और millions जब भी आपको millions दिया रहा है गा तो ten to the power आप six कर देना क्योंकि millions में one के साथ कितने zero होंगे six zero होंगे आप जानती होंगे once tens hundred thousand ten thousand a hundred thousand and million तो देखें one के साथ कितने zero है one two three four five six zero यह जहां million आया है उसी सबका five point five है तो हम five point five के साथ one million को multiply करेंगे और one million में कितने zero होंगे six zero तो बस यह बहुत easy था यह इसका answer हो गया ठीक है करेंगे लिएमाइ